नमस्कार, आप देख रहे हैं Crime Tak, मैं हूं ashwinisingh। इस वक्त स्क्रीन पर एक तस्वीर चल रही होगी। ये तस्वीर है गौरव की। दरअसल मामला mp के burhanpur का है, जहां गौरव जहां रहता था उसी कॉलोनी की एक लड़की को यानी एक बच्ची को टारगेट करता है। दरअसल बच्ची तो गई होती है आंगनवाड़ी में अपनी बहन के साथ, लेकिन इसी दरमियान वो अपनी छोटी बहन से कहती है कि मैं कुछ समय बाद यहाँ आती हूँ, इसके बाद हम दोनों मिलकर खाना खाएंगे। ये कहकर वो बच्ची वहाँ से निकल जाती है। छः साल की मासूम उस गली से निकलती है। इसी दरमियान गौरव की निगाहें उस मासूम पर पड़ जाती है। गौरव उस लड़की को बोलता है कि आओ मैं तुम्हें चॉकलेट देता हूँ। इस पर लड़की वहाँ चली जाती है गौरव के घर पे, क्योंकि वो महज 50 मीटर की दूरी पर उनका घर होता है। बखूबी वो जानती रहती है उस लड़के को, इसी वजह से उसके घर चली जाती है। लेकिन इसके बाद से उस बच्ची का कोई अता पता नहीं होता। 18 मई की बात है, जिसके बाद परिवार वाले उसे ढूंढने निकलते हैं, गली मोहल्ला सब जगह देख लेते हैं, लेकिन बच्ची का कोई अता पता नहीं चलता, जिसके बाद मामला पुलिस तक पहुंचता है। अब पुलिस तहकीकात में जुट जाती है, मामले की तफ्तीश करने लगती है। इसी दरमियान पुलिस को, अ, लगता है कि हो ना हो इसी, अ, कॉलोनी के ही किसी का हाथ है इस बच्ची के पी-, अ, किडनैपिंग के मामले में। अब पुलिस मामला पहले तो गुमशुदगी का दर्ज करती है, इसके बाद किडनैपिंग के एंगल से उस बच्ची की तलाश में लग जाती है। पुलिस को कोई भी सबूत नहीं मिलता। इसके बाद डॉग स्क्वाड की टीम को बुलाया जाता है। बाकायदा वहां पर, अ, डॉग को लेकर वो जगह-जगह जाते हैं। इसी दरमियान जो डॉ-, डॉग स्क्वाड होता है वो उस गली में जाता है। गली में जाकर तीन घर छोड़ता है। इसके बाद वो गौरव के घर में दाखिल हो जाता है। जब अंदर दे-, जाते डॉग टी-, डॉग स्क्वाड की टीम को ज़्यादा देखते हैं जब पुलिस वाले, तो वो भी उसके साथ हो जाते हैं। जब वहाँ जाते हैं तो उन्हें भी कुछ शक होने लगता है कि आखिर यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। इसके बाद पुलिस, अ, देर नहीं करती, फौरन गौरव को हिरासत में ले लेती है। गौरव को हिरासत में लेने के बाद उससे पूछताछ करती है। पहले तो गौरव कुछ नहीं बोलता और पुलिस को यहाँ वहाँ की बातें ही बताता है, लेकिन पुलिस उससे सख्ती से पूछताछ करती है, उसके मोबाइल नंबर को खंगालती है। पुलिस जब गौरव से पूछताछ करती है तो वो मामले का खुलासा होता है कि गौरव जो मोबाइल फ़ोन यूज़ करता है, जो मोबाइल नंबर से वो यूज़ करता था सिम कार्ड डाल के, जब पुलिस उसके चैट की हिस्ट्री निकालती है, वेब हिस्ट्री निकालती है, तो पुलिस भी दंग रह जाती है कि आखिर ये लड़का इस कदर से विकृत कैसे हो सकता है। दरअसल आपको बता दें कि जब पुलिस के सामने ये सारी चीज़ों का खुलासा होता है तो उसमें सामने आता है कि वो लाश को कैसे ठिकाने लगाएं, इस सारी चीज़ों का सर्च करता था। इन सारी चीज़ों का वो बाकायदा वीडियो देखता था, जिसके बाद उसके दिमाग में चलता था कि आखिर वो किस तरह से ऐसे अपराध को अंजाम दे सकता है। इसके बाद पुलिस इससे पूछताछ करती है कि आखिर तुम्हारे सर्च हिस्ट्री में यानी वेब सर्च हिस्ट्री में जो सामने आ रहा है इसका क्या लिंक है, तो वो कुछ नहीं कहता, चुप रहता है।
इसके साथ ही जब पुलिस गौरव के बारे में जानने लगती है, कॉलोनी के लोगों से पूछताछ करती है, तो पता चलता है कि आठ महीने पहले गौरव उस कॉलोनी से एक बकरी को चुराया था। बकरी चुराने के बाद वो ले जाता है खंडहर में, वहाँ पे बकरी का कत्ल करता है। उसके बाद उसके बॉडी को यानी उसकी लाश को ठिकाने लगाने के लिए बकायदा वहाँ पे फेंक देता है। ये उसकी पहली गलती थी। इसके बाद भी वो नहीं रुकता। वो इसके बाद किसी का मोबाइल मोबाइल चोरी करता है। मोबाइल चोरी करने के बाद अश्लील मैसेज किसी और को भेजता है, जिसके बाद वो मोबाइल फ़ोन वापस उसी खंडहर में फेंक देता है। ये उसकी दूसरी गलती होती है। अब बारी आती है तीसरी, यानी उस मासूम की। छः साल की मासूम अठारह मई को गई होती है आंगनवाड़ी अपनी बहन के साथ। इसी दरमियान वो गली से गुजरती है और चॉकलेट देने के बहाने गौरव अपने घर पे बुलाता है। उस वक्त गौरव के घर में कोई नहीं होता, जिसका फ़ायदा उठाता है और बकायदा वो अपनी पहली मंजिल पर ले जाता है। महज आधे घंटे में लड़की के साथ वो रेप करता है। रेप करने के बाद लड़की का कत्ल करता है और कत्ल करने के बाद भी वो लाश को ठिकाने लगाने की प्लानिंग करता है। और इतना ही नहीं, वो लड़की के कत्ल के बाद उसे भी खंडहर में फेंक देता है, जहां पर वो पहले से सारी चीज़ें करते आता था। पुलिस को ये सारी चीज़ें जब जांच में सामने आती है तो पुलिस उस खंडहर तक पहुंचती है, सारी चीज़ें वहां से जब्त करती है और मासूम बच्ची की लाश को भी बरामद कर लेती है, जिसमें पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ये खुलासा होता है कि छः साल की मासूम बच्ची के साथ रेप हुआ है। रेप के बाद उसका कत्ल किया गया है, कत्ल के बाद उसे फेंका गया था। इसके बाद गौरव से फिर पुलिस पूछताछ करती है कि आखिर उस लड़की के साथ तुमने ऐसा क्यों किया, तो पता चलता है कि वो मानसिक रूप से विकृत है। अब आ, उसके हालांकि उसका मेडिकल रिपोर्ट आना बाकी है, लेकिन शुरुआती जांच में यही सामने आया है कि गौरव मानसिक रूप से विकृत था और इसी की वजह से वो बाकायदा अपनी मोबाइल में लाश को ठिकाने लगाने के लिए सारी चीज़ें ऐसे ढूंढता था और उसके बाद वो प्लानिंग के तहत मर्डर को अंजाम देता था। इतना ही नहीं, आपको जानकर हैरानी होगी कि जिस दिन उसने अठारह मई की दोपहर को उस मासूम का कत्ल किया, रेप किया, उसके बाद भी वो कुछ ही घंटे बाद घर से निकलता है और अपने Gym के लिए यानी रोज़मर्रा की जो वो काम करता था वो सारी चीज़ों में वो शामिल हो जाता है। एक और उस मोहल्ले में लोग तलाश कर रहे थे कि वो बच्ची कहाँ गई, कहाँ गायब हो गई। दूसरी ओर जो कातिल होता है उसी कॉलोनी में होता है और वो बाकायदा अपने Gym में जाता है, वर्कआउट करता है। इसके बाद उससे खबर मिलती है कि उसके चाचा के घर सत्संग है। वो सत्संग के लिए भी उसी रात जाता है, बाकायदा वहाँ पर सुंदरकांड भी सुनता है और वापस अपने घर आता है। जब खुलासा होता है 19 मई को बच्ची की लाश मिलती है। इसके बाद पुलिस परिवार वालों को बुलाती है और जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आता है तो ये पता चलता है कि ये रेप और मर्डर का मामला है, जिसके बाद पुलिस गौरव को गिरफ्तार कर लेती है।